नमस्कार, success speaks में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। दोस्तों, पिछले हफ्ते हम Gaurang Rathi से बात कर रहे थे और हमारा सफ़र बीच में ही अधूरा रह गया था। आइए आज अपने इस सफ़र को अंजाम तक पहुंचाते हैं। गौरांग, आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो गौरांग, ये तो बातचीत रही कि किस तरह से आपने सफलता हासिल की, उसके बाद जो आपका सफ़र रहा है अब तक का दो साल का सर्विस में, उसके ऊपर कुछ अपने शो को आगे बढ़ाते हैं, बात करते हैं, प्लीज़।
धन्यवाद।
गौरांग, चूँकि दर्शकों के लिए ये क्वेश्चन मन में रहेगा, जिसने दो साल जॉब कर लिया है, आप 2013 में आपने एग्ज़ाम दिया, 14 बैच के ऑफिसर हैं, आपका एक सफ़र रहा है, आप ट्रेनिंग में गए, उसके बाद आपको फील्ड पोस्टिंग भी हुई और अभी आपने अभी भी कंप्लीट किया है असिस्टेंट सेक्रेटरी के रूप में गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के साथ जो असाइनमेंट थी आपकी। तो इसके बारे में थोड़ा सा डिस्कस करते हैं कि जो ड्रीम आपके मन में था जब आपने डिसीजन लिया था कि मुझे अपने आईआईटी जैसे इंजीनियरिंग के लिए इंस्टीट्यूशन से क्वालिफाई करने के बाद, पास करने के बाद, और आपके पास इतना बड़ा करियर ऑप्शन था, आपने अपने काम शुरू कर लिया था, तो जो डिसीजन लिया था, क्या आपको लगता है आपने सही डिसीजन लिया civil services में आकर के?
देखिए, इस इस सवाल के और मेरे एक्सपीरियंसेस के दो आयाम हैं। एक आयाम है कि क्या मैं जो बेसिक थॉट था कि समाज के लिए कुछ कर सकने की क्षमता है इस सर्विस में या नहीं, क्या मुझे अपॉर्चुनिटी मिलेगी या नहीं, तो क्या मैं उसको पूरा कर पाया हूँ, पहला ये।
राइट,
और दूसरा आयाम हुआ कि अगर बिल्कुल स्वार्थ भाव से देखूँ मैं कि मेरे लिए इसमें क्या है और क्या इसमें इनफ एक्सपीरियंस है, क्या मैं इसको रोज़ एंजॉय कर पा रहा हूँ, क्या मैं सुबह जब उठता हूँ तो उसमें अगले दिन जॉब के लिए जाने के लिए या फिर एक, एक काम करने की मेरे में जज्बा आता है।
एक अट्रैक्शन होता है,
तो मैं दोनों ही आयामों में पाता हूँ कि मैंने अपने आप के साथ पूरा जस्टिस किया है और डिसीजन एब्सोल्युटली सही है।
डिसीजन सही लिया आपने,
और सो मच सो कि सिर्फ दो साल तो क्या, अगर मैं इसको नेक्स्ट तीस बत्तीस साल भी करता हूँ तो I believe कोई ऐसा दिन नहीं आएगा जिस दिन की मुझे लगे कि क्यों मैंने ये जॉब की।
बहुत अच्छी बात है। तो सबसे पहले बहुत सारे जो कैंडिडेट जिनकी भावना होती है कि हम सेलेक्ट होंगे तो हमारे एक ट्रेनिंग प्रोग्राम होगी, भारत दर्शन होगा, तो थोड़ी सी हम चर्चा करते हैं कि जो आपका एक्सपीरियंस रहा मसूरी से लेकर के भारत दर्शन का सफ़र, जब तक कि आप फील्ड में नहीं गए, वो कैसा सफ़र था और एक्चुअली उस माध्यम से हमारी जो है जो कोशिश है कंट्री में क्या है, क्या करने की कोशिश है?
देखिए, मसूरी में जब हम ज्वाइन करते हैं तो करीब अगस्त एंड सितंबर फर्स्ट वीक में हम लोग ज्वाइन करते हैं और एक IAS ऑफिसर अगले साल जून तक, जून महीने तक वहाँ पर रहता है और इस बीच करीब दो महीने के भारत दर्शन के लिए जाता है।
हम्म।
शुरू के तीन महीने ट्रेनिंग के आप सभी सर्विसेज के साथ बिताते हैं, आप एक दूसरे को जानते हैं, आप उस माहौल में रहते हैं जहाँ पर सभी लोग लाइफ में मेहनत अलग अलग मुकामों से आए हैं, अलग अलग बैकग्राउंड से आए हैं और अलग अलग सर्विस से आए हैं, बल्कि सिर्फ एक कॉमन डिनोमिनेटर है, वो है जज्बा कुछ करने का, और सब में मेहनत करने का भी जज्बा है।
और अलग अलग सर्विसेज से हैं। हम्म।
तो जब इतने बैकग्राउंड के लोग पर सिमिलर मानसिकता के लोग एक साथ आते हैं तो एक बहुत खुशनुमा माहौल क्रिएट होता है। और जब आप ट्रेनिंग में होते हैं तो जनरली जो माहौल प्रोवाइड करने की कोशिश की जाती है स्टार्टिंग के महीनों में, उस पर उसमें मेन एम्फेसिस इस पर रहता है कि आप एक अपनी मानसिकता जो आपकी खुद की है उसमें वो ऐड कर पाएँ जो आप दूसरे equally competitive and equally competent human being जो कि आपके बैचमेट हैं उनसे कुछ सीखें, उनसे कुछ जानें, क्या परिप्रेक्ष्य है, क्या सोच है और किस जज्बे से वो यहाँ पर आए हैं।
राइट राइट
तो धीरे धीरे एक उसमें आपको डिफरेंट डिफरेंट एक्टिविटीज़ करवाई जाती हैं, फिज़िकल एक्टिविटीज़ होती हैं, कल्चरल एक्टिविटीज़ होती हैं और माउंटेनियरिंग होती है, जैसा आपने कहा ट्रैकिंग होती है, आ, बहुत सारे गेम्स होते हैं, annual sports day, cultural events.
बहुत अच्छा माउंटेनियरिंग होती है, बहुत कुछ। हम्म।
तो इन सभी के बीच एक इनफॉर्मल माहौल में अलॉन्ग विद द क्लासेस जो आपको basic political science, law, economics, तो एक अच्छा खुशनुमा माहौल क्रिएट करके एक फैमिली की तरह आपको महसूस कराया जाता है। क्योंकि
जिनके साथ आगे भी कम्युनिकेशन बना रहे, इंटीग्रिटी बनती है लोगों की।
बिल्कुल बिल्कुल, क्योंकि ये एक ऑल इंडिया सर्विस है और बाकी सर्विसेज भी सेंट्रल सर्विसेज हैं, तो कहीं ना कहीं किसी ना किसी लाइफ में करियर के पड़ाव पर आपका आपस में कॉरस्पॉन्डेंस होगा, कन्वर्सेशन होगा।
कम्युनिकेशन
तो उस मुकाम पे आप कहीं भी ये ना महसूस करें कि शायद ये इंसान जाना पहचाना नहीं है। अगर आप उन उस इंसान से पहले भी नहीं मिले होंगे तो आप सोच को जानते होंगे कि सोच इसके पीछे क्या है।
बिल्कुल।
तो यह ट्रेनिंग का मेन मकसद रहता है। बाकी इसके अलावा जो अकेडमिक ट्रेनिंग है वह इसका एक इररिमूव्ड पार्ट है, it is always there. हम पहले
कितना उसमें मसूरी के ट्रेनिंग के दौरान में कितनी पढ़ाई और दोबारा सारे इसको स्टूडेंट के दिमाग में होता है कि दोबारा बहुत सारी चीज़ें पढ़नी होगी जो हमने ऑलरेडी पढ़ा है, तो वो कैसा रहा एक्सपीरियंस आपका?
देखिए थोड़ी सी भिन्नता है इसमें, जो आप इससे पहले पढ़ते हैं मोस्टली सेल्फ टॉट होता है, आप कोचिंग में पढ़ते हैं और एक एग्ज़ाम क्लियर करने के माइंडसेट से होता है।
राइट राइट
यहाँ पर जो क्लासेस ली जाती हैं इसके पीछे मोर एम्फेसिस फील्ड में आप इसको कैसे इम्प्लीमेंट करेंगे, आपका पर्सपेक्टिव क्या होगा जब आप इसको इम्प्लीमेंट कर रहे होंगे।
हम्म।
तो जो professors basically civil different different services से होते हैं, सीनियर सर्विसेज, सीनियर ऑफिसर्स होते हैं, at least fifteen years of experience, तो उन लोगों के पास जो पर्सपेक्टिव है वो क्लास में देने के लिए बिल्कुल डिफरेंट होता है। टॉपिक में भी सेम होगा
जो प्रैक्टिशनर्स रहे हैं। हम्म।
एग्जैक्टली। सो एक प्रैक्टिशनर्स पॉइंट ऑफ व्यू बशर्ते आपको एक डिफरेंट पॉइंट ऑफ व्यू देगा और आपकी जो माइंडसेट है, जो आपकी अंडरस्टैंडिंग है उस सब्जेक्ट की, उसको एलेबोरेट करता है।
एकेडमिक से बहुत डिफरेंट है। यस।
बहुत अच्छी हो। तो उसमें जो है आपने जब ट्रेनिंग कंप्लीट की आपने, उसके बाद भारत दर्शन में गए, तो इसके पीछे क्या गोल रहता है जो आपको जो महसूस हुआ कि भारत दर्शन में क्यों ले गया है आपको?
देखिए, भारत दर्शन काफ़ी अवेटेड एक पार्ट है ट्रेनिंग का सभी सिविल सर्वेंट्स के लिए।
एक अट्रैक्शन रहता है,
और जब कभी ये शुरू हुआ होगा तब उस समय मे बी एक one of the major reason ये रहा होगा क्योंकि सभी लोग, सब भारत इतना विशाल देश है, अलग अलग कल्चर्स हैं, भिन्न भिन्न सोसाइटीज़ हैं, तो आपको सब कुछ देखने और जानने का मौका मिले जिससे आप एक्चुअल में अपने पर्सपेक्टिव में ऑल इंडिया सर्विस के लायक अपने आप को जान पाएँ, महसूस कर पाएँ।
फिजिकली समझ सके सब। हाँ।
बिल्कुल। अब मे बी आप शायद इंडिया ज़्यादा घूमे हों क्योंकि रिसोर्सेज बढ़ गए हैं, साधन बढ़ गए हैं, पर फिर भी ये एक अभिन्न अंग है और बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट इसलिए है, आप ट्रैवल करते हैं, आप अलग अलग ऑर्गेनाइजेशंस, जैसे मैं अपना उदाहरण दूंगा आपको, हम मिलिट्री के साथ दस दिन बिताते हैं, उन
जी।
हाँ हाँ।
परिस्थितियों में जिस परिस्थिति में एक जवान रहता है, एक ऑफिसर रहता है बॉर्डर पर, तो आप उस मानसिकता से जब आप मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस में जाएंगे तो आप अप्रिशिएट कर पाएंगे कि उनके कंसर्न्स क्या हैं। इसी तरह अगर आप राजस्थान जाएंगे, वहाँ पर जैसलमेर में जाकर आप बीएसएफ को देखेंगे, आप जैसलमेर में एक एनजीओ को काम करते देखेंगे कि उन परिस्थितियों में, कठिन विषम परिस्थितियों में, गर्मियों में किस तरह से वो एक सरकार का प्रोजेक्ट को इम्प्लीमेंट करने में उसको आगे बढ़ा रहे हैं। तो इस प्रकार अब आप अलग अलग जब देश के कोनों को छुएंगे तो आप अलग अलग सेंटिमेंटालिटीज़ को टच करेंगे अपनी, और आपका माइंडसेट अगर इससे भी व्यापक नहीं हो पा सकता तो किसी से नहीं हो सकता।
बिल्कुल, तो किसी से नहीं हो पाएगा ऑफ कोर्स। बिल्कुल,
बेसिकली एक, एक जो भारत की कंडीशंस हैं, एक कल्चर हैं, इनसे से वाकिफ़ करना और हमारी गवर्नमेंट सिस्टम चल कैसी रही है इसको करना, तो एक बहुत बड़ा स्टार्टअप होता है।
बिल्कुल।
मतलब एक संवेदनशील बनाते हैं लोगों को ज़्यादा से ज़्यादा कि आप कितना कनेक्ट उस कनेक्टेड महसूस करते हैं लोगों का।
बिल्कुल बिल्कुल। बिल्कुल।
उसके बाद जब आपकी ट्रेनिंग कंप्लीट हुई, उसके बाद आपकी जो पहली पोस्टिंग हुई कहाँ हुई?
ट्रेनिंग कंप्लीट होने के बाद मेरी फील्ड पोस्टिंग मुरादाबाद ज़िले में हुई।
अच्छा, क्या एक्सपीरियंस रहा मुरादाबाद के पहली पोस्टिंग का?
देखिए, पहली पोस्टिंग में जब आप एक एज अ प्रोबेशनर जाते हैं तो ऐसा मानिए कि आप एक एक राजकुमार की तरह हैं उस ज़िले के, आपको पैम्पर किया जाता है, आपको खुश रखा जाता है, सब सीनियर ध्यान रखते हैं।
अच्छा, सारे सीनियर ध्यान रखते हैं,
तो यह तो एक पार्ट हुआ। दूसरा पार्ट जो एक्सपीरियंस वाइज आप गेन करते हैं वह यह है कि जैसे मैं अपना उदाहरण लेता हूँ, मैं मुरादाबाद गया तो उस टाइम उत्तर प्रदेश में पंचायत इलेक्शंस थे। तो पंचायत इलेक्शन एक ऐसे इलेक्शंस हैं जो कि इंसान को एकदम बिल्कुल निचले स्तर पर छूती है।
रूट लेवल से।
तो ये एक ग्राउंड रूट, एक रूट लेवल डेमोक्रेसी है, बिल्कुल ग्राउंड लेवल पर जो टच करती है और प्रेजेंट है। तो उसमें आप पाते हैं कि डेमोक्रेसी कैसे मैच्योर हो रही है कंट्री में, कैसे एक इंसान जो एक वोटर है और उसकी बाकी अंडरस्टैंडिंग बहुत लिमिटेड है, अपने आप को एम्पावर्ड फील करता है, कैसे वो पार्टिसिपेट करता है, और कैसे एक प्रधान के लिए जो इलेक्शन के लिए खड़ा है वह वोटिंग को पॉजिटिव अपने फेवर में करने के लिए किस तरह के हथकंडे अपना सकता है, सोच सकता है और कैसे प्रशासन उससे डील करता है।
फील करता है।
तो आप जब फील्ड में इस निचले स्तर पर काम करते हैं तो बहुत छोटी छोटी बारीकियाँ, लॉजिस्टिक्स की बारीकियाँ, एक स्टेट कमीशन, इलेक्शन कमीशन जो कि इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया से थोड़ा डिफरेंट वर्क करता है बिकॉज उसकी रियलिटीज़, उसकी रिसोर्स थोड़ी कम है, तो वो उन लिमिटेड रिसोर्सेज में एक डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन कैसे फ्लॉलेस इलेक्शन डिलीवर करते हैं।
कैसे टैकल
तो आप दिन रात जाते हैं, आप रातों भर जगते हैं काउंटिंग के लिए, ऐसे तमाम एक्सपीरियंस रहते हैं उस कोर्स में जिसमें आप एक, एक आत्मसात हो जाते हैं एडमिनिस्ट्रेशन के साथ और आपको ऐसा भी नहीं लगता कि आप पहली बार कुछ चीज़ नहीं देख रहे हैं। और धीरे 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 अक्रॉस तीन चार महीने जो इलेक्शंस चले उसमें विभिन्न तरह के एक्सपीरियंस, चाहे वो एक छोटे से राइट को कंट्रोल करना हो या फिर जो पोलिंग पार्टी है उसकी स्मूथ पैसेज इंश्योर करवाना हो, तो अलग अलग रोल में आपको रखा जाता है भिन्न भिन्न रोलों में, जैसा ज़िले के कलेक्टर साहब महसूस करते हैं, आपको एक्सपोजर के लिए, आपके सीखने के लिए ज़रूरी है।
हाँ, वो उनकी एक्सपर्टीज के एक्सपीरियंस के आधार पर चलता है, राइट।
तो इस तरह से आपको विभिन्न प्रकार के एक्सपीरियंस मिलते हैं और उत्तर प्रदेश जैसे कॉम्प्लेक्स एनवायरनमेंट में आपको सीखने का जो स्कोप है, वो जो स्लोप है वो एकदम स्टीप है।
इनॉर्मस है,
कितने महीने का एक्सपीरियंस था आपका इसमें?
मेरा एक्सपीरियंस लगभग ग्यारह महीने का था और अंतिम दौर में मेरे ट्रेनिंग के मुझे सौभाग्य मिला as a R O assembly elections के रिटर्निंग ऑफिसर की तरह ऑपरेट करने का, जो कि एक इलेक्शन के माहौल में परिप्रेक्ष्य में एक प्रेस्टीजियस रोल रहता है, जिसमें आपको इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया से डायरेक्ट डीलिंग करनी होती है, आपको एक एक पर्टिकुलर असेंबली सीट का इलेक्शन इंश्योर करवाना होता है और उसमें फिर कद्दावर नेता भी मौजूद होते हैं, उनका भी रोल रहता है, अलग अलग पार्टीज़ रहती हैं और एक बड़ी एक्सरसाइज है मैनेजमेंट अपने आप में।
रोल रहता है,
तो लॉ एंड ऑर्डर भी है, मैनेजमेंट भी है, जो पार्टीज़ का पोलिंग पूरी व्यवस्था का। तो आप जानते हैं कि शायद इतनी एक्सरसाइज आपने कभी भी इस तरह की लॉजिस्टिक एक्सरसाइज एक मैनेजमेंट स्टूडेंट ने कभी कभी शायद कभी ना देखी हो वर्चुअली, जो आप प्रैक्टिकली
कभी सोचिए
मैग्नीट्यूड बहुत हाई है ना इसके ऊपर, बहुत बहुत हाई है।
बहुत हाई मैग्नीट्यूड है, करीब साढ़े तीन लाख चार लाख वोटर होते हैं, आप उनको हैंडल करते हैं, आप इंश्योर करवाते हैं अच्छी वोटिंग हो। तो इस प्रकार की तमाम सिचुएशन।
वो जिम्मेदारी आपको स्पेशली किसी कॉन्स्टिट्यूशन असेंबली इलेक्शन का दिया गया था?
हाँ, हमारे यहाँ बाईपोल था क्योंकि जो अर्स्टवाइल एमएलए थे उनका निधन हो गया था,
अच्छा, तो उसके कारण से
तो उसके कारण बाइपोल हुआ था जी।
तो उसका बाईपोल इलेक्शन था।
तो बहुत बड़ा एक्सपोजर रहा है। इसके बाद आपका सफ़र फिर जो है अब आगे, चूँकि फिर आप फील्ड फील्ड में जाने वाले हैं, उससे पहले आपका जैसे सेक्रेटरी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया में आप कनेक्ट हो गए और यहाँ करके अपनी ड्यूटी निभाई, यहाँ कैसा एक्सपीरियंस रहा?
देखिए, ऐसा लगता है जब आप ज़िले से आते हैं कि एकदम भिन्न दुनिया में आ गए हैं, it's a different world all together. Ministry की एक एक नीतिगत तरीका होता है जिसमें एक फ़ाइल मूवमेंट होती है, हर काम लिखित में, फ़ाइल में एक संयोजित।
किस मिनिस्ट्री से कनेक्टेड थे आप?
मेरा पोस्टिंग मिनिस्ट्री ऑफ टेक्सटाइल्स में थी, तो मेरा डिपार्टमेंट डिपार्टमेंट ऑफ हैंडलूम था।
टेक्सटाइल्स में था, राइट। हम्म।
तो उसकी अंडरस्टैंडिंग, उसकी वर्किंग एक संयोजित, एक नियमगत तरीके से होती है जो कि पिछले साठ वर्षों से होती आई है और उसमें थोड़े बहुत बदलाव हुए हैं, इम्प्रूवमेंट्स होती रहती हैं, वह किसी भी व्यवस्था का पार्ट है। पर एक डिफरेंट पर्सपेक्टिव, एक पैन इंडिया पर्सपेक्टिव आप बैठ के वहाँ पे देख सकते हैं कि भारत सरकार की जो नीतियाँ हैं उसके पीछे क्या सोच है, किस तरह से वह इम्प्लीमेंट करने की सोची जाती है, क्या उसमें कमियाँ रह जाती हैं, किस तरह से वो कमियों को एक ऑफिसर दिल्ली में बैठकर उनको अप्रोच करता है और क्या फिर भी करने के बावजूद जो वहाँ पर ज़मीनी स्तर पर जो हमारा एक पूरा व्यवस्था है वो कैसे उसके साथ कॉरेस्पॉन्ड करती है।
वो कैसे चलता
तो इस प्रकार की तमाम जानकारियाँ, तमाम चीज़ें आपको सीखने को मिलती हैं।
है? अब ये बहुत इंटरेस्टिंग बात है कि एक बार आपको ग्रास ग्रास रूट लेवल पे, पंचायत लेवल पे काम करने का मौका मिला, तो वहाँ आप सेंटर में आके सीधे जो हैं आप मिनिस्ट्री में काम कर गए।
बिल्कुल।
तो अब इन दोनों एक्सपीरियंस के साथ, चूँकि अब आप फिर फील्ड पोस्टिंग में जा रहे हैं, और कहाँ नेक्स्ट पोस्टिंग कहाँ होने जा रही है आपकी?
आ, मेरी नेक्स्ट पोस्टिंग बहराइच में होगी।
बहराइच में आप एसडीएम के रूप में वहाँ पोस्टेड होंगे, है ना?
बिल्कुल।
तो वहाँ एक आप, आप एक तरह से इंडिपेंडेंट चार्ज आपके हाथ में होगा। तो उसके आपके मन में, चूँकि यूपी एक इतना बड़ा स्टेट है और इसकी इतनी सारी इश्यूज़ हैं जो हमेशा डिस्कशन में रहता है, तो आपके दिमाग में कुछ खास योजना जो लगता है कि एज एन ऑफिसर मैं अब कामयाब बनूंगा तो उसके लिए मुझे करना है, ऐसे कुछ प्लानिंग दिमाग में है?
देखिए, बहराइच पूर्वी उत्तर प्रदेश का एक नेपाल बॉर्डरिंग ज़िला है और क्योंकि एक बैकवर्ड रीजन ग्रांट फंड के अंतर्गत, योजना के अंतर्गत इसको फंड भी मिलता है, तो निसंदेह एक बैकवर्ड रीजन है। तो किसी भी बैकवर्ड रीजन की टिपिकल प्रॉब्लम्स एजुकेशन, हेल्थ, जो कि सबसे बेसिक हैं और किसी भी हर इंसान की लाइफ को टच करती हैं। तो एक डीएम सर के तत्वाधान में और उनके नेतृत्व में, because ultimately जो सोर्स होता है वह उन्हीं के थ्रू होता है, तो मैं उनके कॉपरेशन से अपनी तहसील में इन पर्टिकुलर आयाम को छूऊंगा और इनमें ही वर्क करना चाहूँगा, क्योंकि बेसिक रूट किसी भी प्रॉब्लम की यहीं से एमिनेट होती है, यहीं से पैदा होती है। तो आप शिक्षा और अपनी हेल्थ के क्षेत्र में अगर मैं कुछ कुछ कंट्रीब्यूशन करता हूँ तो मुझे इससे काफ़ी खुशी होगी।
एक योगदान देना चाहें।
बिल्कुल।
success speaks में यहाँ हमें लेना होगा एक छोटा सा ब्रेक, आप कहीं जाइएगा नहीं, हम अभी हाजिर होते हैं।
Over 23 years of excellence, more than 3,000 selections in civil services so far. Chanakya IAS Academy, nurturing leaders of tomorrow.
अब एक आपके एग्जामिनेशन की तैयारी के दौरान आपकी एक्सपीरियंस रही, आप सर्विस के अपने दो साल के एक्सपीरियंस भी हो गया है। अब आपसे मैं पूछूं कि जो बेसिक एप्टीट्यूड एक सिविल सर्वेंट को सक्सेसफुल होने के लिए चाहिए तो क्या होना चाहिए? कुछ आप करीब तीन चार क्वालिटी बताइए।
हाँ, देखिए, सबसे इम्पोर्टेंट जो मुझे लगती है कि संवेदना, एम्पैथी।
हम्म हम्म।
अगर एक एक डिसएम्पावर्ड इंसान के लिए अगर एम्पैथी नहीं है तो मुझे नहीं लगता कि वह इस सर्विस में ज़्यादा आगे जा पाएगा। और अगर करियर वाइज भी प्रोग्रेस कर गया तो वो अपने आप से जस्टिफाई नहीं कर पाएगा खुद को और देश को कि जिस कारण से वह सर्विस में है और जो वजूद है सर्विस का उसको वो फुलफिल नहीं कर पाएगा।
उसको फुलफिल नहीं कर पा रहा,
दूसरी चीज़ जो है
दूसरी चीज़ जो है एक क्विक डिसीजन मेकिंग, जो आपकी डिसीजन मेकिंग है वो वह उसमें क्लैरिटी होनी चाहिए।
पावर जो है।
आप सिंपल डिसीजन लें, आपका बैकग्राउंड में भी एजुकेशन इतना ज़्यादा एलैबोरेट ना हो, पर जो आपकी common sense driven quick thinking हो और जिसमें एम्पैथी का भाव पुट तो हमेशा ही रहेगा, अगर उसको आप क्विकली सोच पाते हैं और डिलीवर कर पाते हैं, क्योंकि फील्ड में आपको मौका नहीं मिलता एक एलैबोरेट प्लान बनाने का हर बार।
ठीक है, वेरी गुड, राइट राइट।
कई सिचुएशन आती हैं जिनको आपको तुरंत डिसीजन लेकर और वहीं पे आपको उसको हैंडल करके उसका डिस्पेंसेशन करना है, तो उसको करने के लिए आपके दिमाग में एक क्लियर थॉट प्रोसेस होना चाहिए और साथ में एग्जीक्यूट करने की एक हल्का सा वो होना चाहिए, आपको पता होना चाहिए आपकी रिसोर्सेज क्या है बैक ऑफ द हैंड.
इमीडिएटली हैंडल करना।
तो एक्सपेक्टेशन होती है कि एडमिनिस्ट्रेटर से कि आपको अपने ज़िले के बारे में, अगर हम ज़िले में हैं या फिर अपने डिपार्टमेंट के बारे में बैक ऑफ द हैंड सारी इन्फॉर्मेशन है कि मैं कहाँ से क्या चीज़ रिसोर्स यूज़ करके कभी भी लगा सकता हूँ। जब वो सबकॉन्शियस में बिल्ट होती है तो आप अपना क्विक डिसीजन को एग्जीक्यूट कर पाते हैं।
चलिए Gaurang, ये तो बड़ा पॉजिटिव बात हुई कि हमें आ, किसी भी किसी भी ऐसे ऑब्स्टेकल को, ऐसे क्वेश्चन को अपने दिमाग में नहीं आने देना चाहिए। तो आ, प्रोग्राम को अगर सम अप किया जाए, पूरे आज के हमारे और डिस्कशन को सम अप किया जाए, तो ऐसा क्या टिप और ऐसे क्या सक्सेस का मंत्र आप आ, देना चाहेंगे व्यूअर्स को जिससे वो भी सफलता हासिल कर सके?
यह एग्ज़ाम एक चैलेंज उस तरह से है कि जिसमें अपॉर्चुनिटी निहित है और एक पॉजिटिव सोच के साथ अगर आप इसमें एक एक स्टेप लेते रहेंगे तो मुझे नहीं लगता कि किसी भी तरह की ऑब्स्टिकल आपको एग्ज़ाम क्लियर करने में आएगी। आप मे बी जो आपकी इच्छित रैंक थी वह ना पा पाएँ because there are several reasons उसके पीछे, बट आप सफलता इंश्योर कर सकते हैं बशर्ते कि आप मेहनत करने के तैयार हैं, आप में वह दृढ़ इच्छा शक्ति है और वह इच्छा शक्ति सही रीजंस से आपके अंदर प्रज्वलित या उज्ज्वलित है।
For that, yeah. तो आपको ज़रूर सफलता मिलेगी।
बिल्कुल।
चलिए सर, अगर चलते चलते आप भी एक कोई गुरु मंत्र देना चाहें सफलता के ऊपर हमारे दर्शकों को तो प्लीज़।
देखिए, जो सबसे बड़ी चीज़ क्या है कि सिर्फ ये एक चाहत पैदा कर लेना कि हम ias बन जाएं या सिविल सर्वेंट बन जाएं, उससे बात नहीं बनती। बात बनती है कि यदि वो एक्चुअली हम एक ड्रीम बन जाए कि भाई हम वाई, ये करना क्यों चाहते हैं। तब आता है सवाल कि कब करेंगे और कैसे करेंगे, लेकिन सबसे पहले करना क्यों चाहते हैं, उसका मकसद क्या है। इसलिए नहीं कि कहीं आज न्यूज़पेपर में पढ़ा है या किसी ने कहा है, कुछ हमारे बैचमेट्स कॉलेजमेट्स ias बन गए तो हम भी बनना चाहिए। इसकी आवाज़ अंदर से आनी चाहिए कि मुझे क्यों बनना है। और जब एक बार सोच लिया तो वो लक्ष्य बिल्कुल क्लियर हो जाना चाहिए और उसके हिसाब से फिर आती है कि आप अपने एक्शन प्लान को कैसे बनाते हैं और आप अपना जो समय है वो डेडिकेट कर दीजिए पूरे विश्वास के साथ कि मुझे पाना है।
एग्जीक्यूट करते हैं।
फिर एक राइट डायरेक्शन होना चाहिए, कोई भटकाव की स्थिति ना हो। सिंपल माइंड से, कंसिस्टेंट माइंड से आप आगे को बढ़िए, सफलता जरूर मिलेगी।
जी बिल्कुल। success speaks में यहाँ हमें लेना होगा एक छोटा सा ब्रेक, आप कहीं जाइएगा नहीं, हम अभी हाजिर होते हैं।
Over 23 years of excellence, more than 3,000 selections in civil services so far. Chanakya IAS Academy, nurturing leaders of tomorrow.
Welcome back. आइए अब अपने ऑडियंस का रुख करते हैं और उनसे जानते हैं कि वो हमारे एक्सपर्ट और गेस्ट से क्या क्वेश्चंस पूछना चाहते हैं। जी प्लीज़, कौन पूछना चाहेगा क्वेश्चन?
सर मेरा क्वेश्चन आपसे ये है कि मेरा बैकग्राउंड साइंस है, साइंस से टेंथ ट्वेल्थ और बीएससी साइंस है, तो इकोनॉमिक्स और पॉलिटिक्स हिस्ट्री जैसे सब्जेक्ट काफ़ी वीक हैं, तो उनकी तैयारी कैसे करें?
देखिए, आप देखेंगे अमूमन मोस्टली आर्ट सब्जेक्ट्स को प्रेफरेंस दी जाती है as an optional subject UPSC की तैयारी के लिए। इसके लिए एक कोई बहुत व्यापक बैकग्राउंड, एक बहुत इलाबोरेट बैकग्राउंड की ज़रूरत नहीं है आपको। मैं अपना आपको एग्जांपल दूंगा। मेरा उदाहरण लीजिए, मैंने ग्रेजुएशन करी है इंजीनियरिंग में और I am an IIT graduate, तो विच सीमिंगली मेक्स मी बहुत दूर एक आर्ट सब्जेक्ट से। पर सच्चाई ये है, यथार्थ ये है कि एक फ़िलासफ़ी जैसा सब्जेक्ट लेने के बावजूद मैंने उसे पाया कि वह बहुत लॉजिकल था, ससिंक्ट था, और उसमें मैं एक बेसिक अंडरस्टैंडिंग स्किल्स का यूज़ करके, जो कि मुझे चाहे बीएससी से मिले, चाहे इकोनॉमिक ऑनर्स के बैकग्राउंड से मिले, या इवन फिजिकल एजुकेशन के बैकग्राउंड से मिले, बीपेड से, सो मच सो मच, आप उसको एक बेसिक अपनी इंटेलिजेंस, अपने आईक्यू और एक कंसेप्ट्स को समझने की अंडरस्टैंडिंग जो आप ग्रेजुएशन में डेवलप करते हैं, उसको आप यूज़ करके कोई भी सब्जेक्ट ऑप्शन ले सकते हैं।
सर जैसा अभी हमें सर ने बताया कि हमारे जो वीक सब्जेक्ट होते हैं उनमें हम स्टेप टू स्टेप बेस से स्टार्ट करके उसको स्ट्रॉन्ग बना सकते हैं। लेकिन सर हम सब्जेक्ट में इंटरेस्ट बनाने के लिए उसको किस तरह से हम पढ़ें कि हमारा उसमें इंटरेस्ट बने और हमारे लिए बहुत ईजिली हो जाए कि हम उसको अच्छे से ऑब्जर्व कर सकें उसकी हर चीज़ को।
देखिए, मन तो एक ऐसी चीज़ है जिसको पहले टेम करना होता है, लगाने की कोशिश करना चाहता है कि भाई यदि हमारा मकसद क्लियर हो कि हम जा कहाँ रहे हैं, तो सफ़र हमेशा जो है फूलों से बिछा हुआ तो होता नहीं है, कहीं कांटे भी होंगे, कहीं पत्थर भी होंगे, कहीं सही रास्ते भी मिलेंगे। तो सबसे पहले मन में ये भावना क्लियर होना चाहिए कि हर किसी के लिए कोई ना कोई सब्जेक्ट तो कठिन होगा, क्योंकि कोई साइंस बैकग्राउंड से आ रहा है, कोई आर्ट्स से आ रहा है, कोई किसी और बैकग्राउंड से आ रहा है, तो कोई भी ज़रूरी नहीं कि किसी भी कैंडिडेट के सारे सब्जेक्ट अच्छे हों। तो उसी तरह से आपके सब्जेक्ट भी कुछ कमज़ोर हो सकते हैं या उसमें आपका ना मन लगे। ज़रूरी ये है कि आपको देखना ही है कि क्वेश्चंस क्या पूछता है और आप बेसिक से बेसिक फंडामेंटल चीज़ से शुरू करिए। जब आपका बैकग्राउंड उस सब्जेक्ट में नहीं होगा तो आप उसमें कंसंट्रेट भी नहीं कर पाएंगे, बेसिक क्लियर नहीं होंगे। तो मैं सलाह ये दूंगा कि उसमें सबसे पहले आप फंडामेंटल से क्लियर करिए और उसके साथ साथ आप क्वेश्चन को देखें, सिलेबस को देखें, और जब आपको लगेगा कि ठीक है समझ में आ रही है बात और हम क्वेश्चन को भी समझ रहे हैं, सिलेबस को भी समझ रहे हैं, तो अपने आप एक मन लगना शुरू हो जाएगा। तो पहले तो मन में बिठाइए कि ये सिर्फ मेरे साथ नहीं है और भी लोगों के साथ भी हो सकता है, लेकिन इसी का नाम कंपटीशन है, रेस है, और अल्टीमेटली मुझे सब कुछ करके ही जाके बैलेंस करते हुए एक जगह पे पहुंचना है। ठीक।
सर मेरा क्वेश्चन है कि अभी upsc के फील्ड में आरक्षित सीटों का भी बहुत ज़्यादा मतलब अहमियत हो गया है कि लोग कुछ एससी एसटी से ओबीसी से हैं, जनरल वाले अलग हैं, तो इसमें क्या भूमिका होती है upsc में? यानी बहुत स्टूडेंट तो ये सोच के भी मतलब डरते हैं कि अरे जनरल वालों के, के लिए तो बहुत कम मौका है, यानी इस तरह की चीज़ें मैंने सुन रखी है, तो इसमें आपका क्या कहना है?
देखिए, जब आप ये एग्ज़ाम लिखने चलते हैं तो इस एग्ज़ाम का नाम है civil services. Civil services भारतीय संविधान से अपनी एग्जिस्टेंस ड्राइव करती है और यही वह भारतीय संविधान है जो रिजर्वेशन का एक फीबल डिसएम्पावर्ड लॉट जो है हमारी हमारी जनसंख्या का, उनको ये है एम्पावरमेंट देती है कि आप भी अपनी रिप्रेजेंटेशन civil services जैसे प्रेस्टीज एग्ज़ाम में लेकर आएँ। तो जब तक हम उसका रिस्पेक्ट करना नहीं सीखेंगे तो हम उस एग्ज़ाम की से अपने आप को आत्मीयता नहीं ला पाएंगे, एक आत्म नहीं कर पाएंगे, हाँ, एक आत्म एज इन आप एक जक्स्टापोज नहीं कर पाएंगे राइट सेंस में।
करेक्ट नहीं कर पाएंगे।
तो इसको एक एक पॉजिटिव एस्पेक्ट मानते हुए, एक respect for the constitutional makers, the nation makers of our country, उसको उसका पार्ट मानते हुए, without going into the deliberation, because जैसे जैसे हम तैयारी करेंगे तो हम जानेंगे कि एक्चुअल में इसके क्या फ़ायदे हैं, क्या नुकसान है और करंट में इसका क्या यूज़ है। तो जब हम स्टार्ट करते हैं और इस तरह के क्वेश्चन हमको बॉदर करें तो हम इनफैक्ट गांधी जी का तलिस्मन इफ़ सबने पढ़ा होगा, I am sure NCERT की बुक में पहले पेज पे वही होता है कि आपको कभी भी किसी चीज़ पे अगर डिलेमा लगे और आपको लगे कि ऐसा क्यों है, तो आप हमेशा एक सबसे गरीब इंसान की चेहरा याद कर सकते हैं। और इंडिया में अमूमन वह चेहरा एक डिसएम्पावर्ड लॉट का होगा जिसके लिए रिजर्वेशन इस कॉन्स्टिट्यूशन में दिया गया है। तो आप उसके लिए रिस्पेक्ट अगर जनरेट करेंगे अपने दिमाग में तो I am sure आपको इस तरह के प्रश्न आपको परेशान नहीं करेंगे।
मतलब नेगेटिविटी लेकर नहीं, एक पॉजिटिविटी के साथ इसमें आगे बढ़ना ही is is the right way to go.
बेशक बेशक।
जी जी जी, बिल्कुल बिल्कुल। Thanks a lot sir हमारे स्टूडियो में आने के लिए और अपना कीमती समय हमें देने के लिए। गौरांग, आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया हमारे दर्शकों का मार्गदर्शन करने के लिए। Thank you. ये था आज का हमारा success speaks. उम्मीद करता हूँ आपको हमारा ये शो बहुत पसंद आया होगा। अगली बार इसी समय पर आपसे होगी फिर मुलाकात। तब तक के लिए नमस्कार, गुड बाय।